हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब लोग जिनबल समर्केम के लेवल टू में एप डवलोप्मेंट की क्लासिज हम लोग ले रहे हैं तो एप डवलोप्मेंट में हमने अभी तक कहीं सारे अप्लिकेशन बनाएं और कुछ बेसिक्स भी सीखे हमने क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं क्लॉक के बारे में आपने देखा था कि कहीं सारे कॉंपोनेंट्स थे मैं और कहीं सारे मोबाइल के इन विल्ट सेंसर थे जिनको हम लोग यूज कर सकते तो जिन में से एक कॉंपोनेंट है हमारा क्लॉक तो लोग का हम लोग कैसे यूज कर कर सकते हैं क्या क्या एप्लिकेशन व्लोग कर सकते हैं तो यह सारी आज देखेंगे क्लॉग का कैसे यूज करना है लास्ट टैप में टाइमर बनाया था एक गेम बनाय था जिसके अंदर टाइमर यूज किया था तो अगर आपको वहाँ भी अभी कंफुजन है कि क्लॉग का इसे किया था आज आपको क्लियर आजा दारी कि क्लोक के साथ जो इस सांद के साथ जो इसलों में मिलेगे तो यह ऐसा करें कि साथा आज बनाने वाले तो चलिए शुरू करते सबसे पहले MIT App Inventor open कर लेते हैं MIT App Inventor में हम लोग new project बनाएंगे और इसका नाम हम लोग दे देते हैं clock अब देखो clock से क्या क्या हम लोग बना सकते हैं और क्या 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 करने वाले यह सारी चीजे एक बार देख लेते हैं तो देखो सबसे पहले आपको clock मिले की कहां पर clock मिले की आपको इस sensor वाले option में सेंसर का मतलब क्या है कि अपने मोबाइल के अंदर कहीं सारे अलग अलग तरह के सेंसर से मतलब मोबाइल के जो इन विल्ट हाडवेर से उन हाडवेर से डेटा लेने के लिए हम लोग इस sensor वाले टेप से अलग अलग कि आण एक्से सकते हैं जैसे एक्सेलर है एक्सेलरो मेरा जिससे युट्यू obtर चलता आता इंत्रूं युटीव करूं आति उन अलग होता है दो होता है जी एक्सेलरो मेटर एफ इन होता है के इन पारो के तरह हो दिंध स सकतमतुती हो जैसे Gary कि इंटेंसिटी कम जादा होती है अपने आप तो यह भी अपना आगी यूज़ करके देखेंगे फिर उसके बाद में लोकेशन सेंसर यानि जीपीएस जो होता है तो जीपीएस से अपर ट्रैकिंग वजारा कभी सिस्कम बना सकते हैं और प्रॉक्सिमिटी सेंसर यानि जैसे कौई बार आपने देखा होगा फॉन को आप पिक करते हैं कोई भी कॉल आता है उसको पिक करके आप जैसे कान के पास लेके डिट अपने बंद हो जाती है तो उसमें उपर एक सेंसर लगा वहोताैं जिसके सामने कोई भी अब्यव्यक्ट आता है तो उसकी लाइट बंद हो क्लॉक होती है जो कि डेटा फैच करती है और हमें इस क्लॉक का हम लोग कैसे यूज कर सकते हैं वाज अपन देखेंगे तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे अपन एक सिंपल बनाएंगे जिसके अंदर अपने को टाइम दिखेंगा तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेग हैं नटस थम्हें हैं तो क्लॉक में क्या होती है अपन तीन तरह की टाइम देखते हैं एक मिनिट और करेंगे ले लोगुत आध। इसके लिए अपने को ले लिए भर स्टेल Cup ले लेते हैं और ऑरिजोंटल आरेंघ्मेंंट और इसके अंदर इस लेबल को को पिक्स कर लेते हैं होरिजोंटल अर्रेंजमेंट को हमेशा की तरह अपन बिट्थ फिल पेरेंट और अलाइन्मेंट सेंटर लेबल का जो फॉंट है उसको अपन कर देते हैं 30 ठीक है तो इतनी बड़ी क्लोक हमें दिखाई देगी और उपर की तरह अपन कुछ और होरिजो जहीं दिखाए तो इस तरह से हमें यह तो इस तरीके से हमें यह ताइम दिखाई देगा तो त्इम एक बार सिंपल बनाके देखते किस तरीके से भटर ते हैं तो अब ओपनंचलेंगे प्रोग्रामिंग की तरफ ब्लॉक में देखो आपको क्या करना है सबसे पहले अपनी उस लोग को अनिवल करना होता है देखो क्लोग एक्चुल में करती ही क्या है क्लोग का आपको एक बास इंटल कॉंसर्ट बता देता हूं कि यह जो क्लोग हमने लिए यहां पर आपको टाईमक के साथ रिपीट कराने का यह फिर किसी अक्षंड को परफॉंक करने गालते और आपने कैमरा के बनाया और आप चांब होने ऐब सबसेंटक फोटो कलीब होती जाए सिर्दू हर् då सारह यह बना सकते तो टाईम इंटर का हाँ जब एक बरोसेस को एक टाइम के साथ रिपीट करवाना हो यह फिट टाइम के अकोडिंग उसको अपने को किसी एक्षन को परफॉर्म करवाना हो तब लोग यूज करते हैं अब देखो टाइम इंटरवल का मतलब यह कि अपन जब लोग यूज करेंगे तो वहां पर कोई भी टास्क परफॉर बढ़ेगा 60 सेकंड चाहिए तो 60,000 लिखना पड़ेगा तो अभी हम लोग इसको बढ़े एक सेकंड क्योंकि जनरली हम लोग जो लोग देखते हैं उस लोग में जो टाइम है वो कितने इंटरवल में अपडेट होता है एक एक सेकंड में आप मिलिसेकंड में भी लोग दे अपडेट करेंगे वन सेकंड में अपडेट करेंगे फिर अपन ब्लॉक में चलते हैं अब देखो आपने को यहां पर करना क्या है सबसे पहले अपन यह जो अपना लेवल है इसमें टाइम आयेगा की सब्सक्राइब आएगा क्लॉक की अपोर्डिंग तो देखो जैसे ही मुझा तो अगर अपना आप क्डार करेंगे तो अगर अगर अपने से हटाके एक बटन लगा देंगे तो इ सब कि अपन इसको ऑटोमेटिक रखेंगे जैसे ही एप ओपन करेंगे तो रियल टाइम जो एक्चुल में जो टाइम हो रहा है वो टाइम हमें दिख जाएगा ब्लॉक्स में चलते हैं अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले हमें करना होता है टाइमर जब भी ओन होगा तो नiendo करना है टाइमर ने लेबल के अंदर लेक्ट कर वानर अपना टाइम तो लेबल पर मैं क्लिक करऊंगा और यहां पर हम लोग दरेंगे से टेक्स लेबल का तो उनको जोइंट करना पड़ेगा में तो जोइंट करने के लिए पनके अगर सकते हैं टेक्स्ट में जाएंगे और यहां पर एक जोइंट का उप्शन है अब जोइंट वाले में भी देखो अगर मैं प्लोक आपको वापस दिखाऊं तो लोक में एक्चुल में तीन नहीं पांच चीजे सबसे पहले इसमें जो आड से वो उसके बाद में कॉलन हैं फिर सेकंड फिर कॉलन फिर सेकंड सौरी मिनिट फिर सेकंड और फिर सेकंड तो यहां सबसे फेहले मिल गए तो तो टोटल फांच अलग अलग है यहां पर तो इसका फॉर्मेट हमें बनाना पड़ेगा अब फॉर्मेट कैसे मह της कंपलेगा एंगा तो इस तरीक मिन हैं इस जोईंट आपने ऑप है इस पर क्लिक करके आप extra string यहां पर add कर सकते हैं तो टोटल पांच string हमें मिल गई अब 5 strings में से सबसे पहले आपन क्या देंगे यहां पर अपने कितने आर हो चुके जैसे नो बच के 10 10 minute 15 seconds हो तो 9 हमें यहां पर दिखाना पड़ेगा कितने अब भी हुए वह अपने को दिखाना है तो कैसे देखेंगे अपन तो आपको देखने के लिए दिखो अपने को जाना है क्लॉक के अंदर और क्लॉक में आप जैसे जाएंगे तो आपको यहां पर यह ओप्शन मिलेगा एक है कॉल प्लॉक वन आर्स इंस्टेंट इंस्टेंट मतलब अभी जितने आर्स हुआ है वह आपको शो हो जाएगा तो इसको अपन यहां पर फिक्स कर लेते हैं उसके बाद में हमें कॉलन लगाना है तो कॉलन अपना नॉर्मल ट अब उसके बाद में अपने को चाहिए होंगे सेकंड्स तो सेकंड्स मिनिट चाहिए होंगे तो में अपने इसको कॉपी करेंगे अपने को दूसरा लेना पड़ेगा तो वापस क्लॉक में चलेंगे और क्लॉक में आप देखेंगे तो आपको यहां पर मिल जाएगा instant है ठीक है? अब उसके बाद में वापससे CALLUM हाएगा फिर उसके बाद में अपने को लेना है सेकंड्स तो अपन यहां से यह से केंड्स टी यहां से अपने को सेकंड बल जाएंगे अब बहु इंस्टेंट का मतलब क्या होता है कि इंस्टेंट का ङहां मतलब होगा आपको किस टाइम का लेना है, कोनसे इनस्टेंट लेना है अभी जो अपने बस टाइम होगा है तो उसके लिए बसक्त अतम वापस जाना है, और है और क्लॉक वन ना weekend तो इससे क्या होगा current में जो अपने clock चल रही है उसमें जो time हुआ है उस time में से hours को यहां पर एक्सप्ट कर लेगा और minutes को एक्सप्ट करेगा और seconds को एक्सप्ट करेगा अब यह तीनों combine होंगे और हमारे लेबल के अंदर शो जाएंगे तो अभी एक बार अपने इसको एप को चला के देख लेते हैं तो सबसे पहले अपन जाएंगे connect कि एई केमपेनियन अपने mobile की स्क्रीन में आपको शेयर कर देता हूं कि मोबाइल की स्क्रीन में शेयर कर देता हूं आपको तो मोबाइल में अपन क्या करेंगे सबसे पहले माईटी एप इंवेंटर को ओपन करेंगे और यहां पर स्कैन क्यू आर्पोड इसको स्कैन कर लेते हैं अपन एक बार यह लोड हो जाए 15 परसेंट हो गया को क्लॉक में अभी अपना करन टाइम अरहा है अपने डिवाइस के अंदर गरन टाइम होगा जैसे इसमें इसमें अभी जो फ Weather डूइसें असेइं तो यह सिंपन एक चिंपल तो इस तरीके से अपन clock बना सकते हैं, अब देखो clock के और भी कहीं सारी use होते हैं, आपको कहीं बार timer use करना होता है, जैसे आपने stop pass देखा होगा, कि उसको आप जैसे ही on करते हैं, तो एक timer on हो जाता है, जैसे आप कुछ exercise कर रहे हैं, तो आपको 10 minute तक exercise करने हैं, तो आप timer on क तरके और फिर उस exercise को करेंगे, जब तक वो timer में 10 minute complete नहीं हो जाती है, तो यह simple clock तो हम बनाना सीखे, अब हम लोग timer बनाना सीखेंगे, तो देखो timer कैसे बनेगा, अपन इस app को open रख लेते, इसके साथ साथ यह update होता जाएगा, तो देखो timer बनाने के लिए अपन क्या करें इस label के अंदर अपने को timer दिखाई देगा, इस से पहले अपने एक layout ले लेते है, horizontal arrangement, और इसको यहाँ fix कर लेते हैं, और इसको यहाँ अंदर fix करके, और इस layout की width, fill parents, okay, and label, इसमें arrangement क्या होगा, center, अब इस label के अंदर क्या आएगा, timer आएगा, timer किस तरीके से आएगा, मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा gap दे देता हूँ, यह अपन यहाँ fix कर देते हैं, ताकि अपने जो current clock और timer के बीच में distance आ जाएगा, और यहाँ पर अपने एक और label लगा सकते हैं, इसको copy paste कर लेते हैं, और यहाँ पर इस label के अंदर अपन लिख देते हैं, stop, watch, यहाँ पर अपने को stop watch बनानी है, ठीक है, stop watch होगी अपने आपर, और यहाँ पर इसके अंदर time दिखेगा, तो time का format होई रखना है अपने को, hours, minute and second, अब देखो stop watch में तीन बटन होते, एक तो start का button होता है, timer own करने का, एक timer pause करने का button होता है, और एक timer reset करने का option होता है, जैसे आपने जैसे start किया 10 minute का timer आपने pause कर दिया, फिर अगर उसी time से वापस start करना चाहते हो, तो वापस start कर दू और नहीं तो, जो अपना button है, उस open, user interface button one, two and three, तीन button होगे अपने पास, और इस arrangement को open कर देते हैं, इंविट तो होगे इसकी, पिल पैरेंट, ओके, अब अपन, टेक्स्ट में इसको कर देंगे, start time, तो अब इसमें अपन क्या करेंगे, टेक्स्ट को open कर देते हैं, start, and mid वाले को open कर देंगे, pause, and इसको open कर देंगे, reset, ठीक है, ये तीन buttons होगे अपने, और इस arrangement को open कर देते हैं, center alignment, ठीक है, अब इससे अपना timer start होगा, इससे timer pause होगा, और इससे timer क्या हो जाएगा, reset, ठीक है, अपन इसका programming वाला पाट देख लेते हैं, अब देखो अब अपने को एक blocks में चलते हैं, ये वाली जो clock के अपनी ये तो अपना time manage कर देए, अपने को एक और clock चाहिए होगी, जो अपने stop आज को manage करेगी, तो इसको open sensors के अंदर एक clock ले लेंगे, अच्छा, clock अपने को इस phone में ड्रेकर नहीं है, ठीक है, clock 2 आगई अपने पास में, clock 2 का अपन time enable यहां से हटा देंगे, time enable अपने आप start नहीं होगा, जो open button पर क्लिक करेंगे तब timer on होगा, और time interval अपन seconds में रखेंगे, फिर blocks में चलते हैं, अब देखो अब अपने को यहां पर timer को manage करना है, timer manage कैसे होगा, सबसे पहले अपन करेंगे button, button one button two से अपने को पताने चलदा कि यह कौन-कौन से button है, अपन पर में जाओंगा और इसको मैं यहां से भी rename कर देता हूं, इसको अपन कर देते हैं, start, and second वाला button है अपना pause, and third वाला button है reset, ठीक है, आप यह दोनों application अलग-अलग भी बना सकते, एक block बना सकते हैं, और block के लावा अगर आप stopwatch अलग से बनाने चाहते हैं, तो stopwatch भी अलग से बना सकते हैं, मैं दोनों को combine आपको दिखा रहा हूं, अब अपने को क्या करना है, start button जैसे क्लिक होगा, तो when, यह वाला अपने को program लेना है, when start button click, start button click होते हैं अपने को क्या करना है, उस clock का timer on कर देना है, कौन सी clock का, clock number 2 का, और timer कैसे ओन होता है इसका, देखे इसका timer on करने का option है, यहां पर set clock to timer enable, यह करना है अपने को timer on, और यहां से logic से अपने को चाहिए होगा true, इससे क्या होगा, उसका timer on हो जाएगा, अब clock का timer on होते ही, अपने को क्या करना है, जो अपना जो label था, उसके अंदर अपने को timer on करना है, टाइमर उसमें दिखने लग जाएगा, तो देखो लेवल में अपन जाएगे, लेवल 3 में अपना timer दिख रहा है, तो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अपन जाएँगे, clock के अंदर, clock to, यह on होते ही, देखो clock, timer on होते ही क्या करता ही, यह इस function को call करता है, तो यह वाला function अपन ले लेंगे, when clock to timer, मतलब यह जैसे इसका timer होन होगा, तब अपने को क्या करना है, अपने को इस level 3 को update करना है, level 3 कौन सा ही, जिसमें अपना timer शो होने वाला है, तो इसका आपन क्या करेंगे, text update करेंगे, level 3 text, अब level 3 के text में अपने को क्या क्या चीजे दिखाई देगी, level 3 के text में अपने को एक तो second, एक minute और एक hours, यह तीनों चीजे अपने को दिखाई देगी, तो देखो यह तीनों चीजे पहले अपने को collect करने पड़ेगी, और उसके बाद में हम यहां पर show करेंगे, तो देखो इन तीनों के अपन क्या करते एक एक variable बना देते हैं, ताकि अपन इनके अंदर number store करा सके और इनको देख सके, तो यहां पर अपन तीन variable बनाएंगे, variables के बारे में आपको उता है था, किसी भी data को अगर आपको कुछ नाम देना specific और उसको बार बार यूज करना है, तो उसके नाम के साथ आप उसको यूज कर सकते हो, तो data को अपन फस्ट को दे देते हैं, arts and isco minutes, minutes and isco seconds, ठीक है, तीन variable बन गए अपने पास, अब अपने को इनका data चाहिए होगा, तो data initially क्या होगा इन तीनों का 0 होगा, क्योंकि टाइमर जब अपन शुरू करने वाले है, तब यह क्या होंगे, 0 होंगे, तो अपन इनको कर देंगे 0, यह भी 0, and control, यह भी 0, तो तीनों टाइमर क्या होगए, 0, अब clock को on होते ही, clock on होते ही, सबसे पहले क्या होना चाहिए, इसको एक बार मैं side में रख रहा हूँ, सबसे पहले अपन time की calculation कर देंगे, फिर उसको display करेंगे, तो सबसे पहले अपने को seconds को update, हर second में update होगा, तो अपन क्या करेंगे, variable में जाएंगे, and set, set किसको करना है अपने को, seconds को, seconds कैसे set होँगे, हर second के बाद में, जो current seconds है, उनमें एक add होजाएगा, जैसे अभी 5 seconds होए, तो अगले seconds होजाएगा, फिर 7, 8, 9, 10, तो यह वाली जो clock है, अपने हर second में update होगी, हर second में update होगी तो आपन क्या करेंगे, यहां math का function लगाएंगे, प्लस वाला, क्या होगा, जो current seconds है, उनमें, प्लस वन करना है अपने को, तो अपन क्या करेंगे, current seconds क्यां से मिलेगा अपने को, get variable में, और यहां से अपन select कर लेंगे seconds, और इसमें कर देंगे प्लस वन, तो प्लस वन करने के लिए math में, यह number वाला अपन फिल्ड लेंगे, यह mention, इसको कर देते हैं, अब देखो क्या होगा, जैसे एक clock हर एक second में run होगी, तो जितने seconds है, उसमें प्लस वन हो जाएगा, मतलब second increase होते जाएगे, 123456, अब उसके बाद में second increase होंगे, तो कब तक increase होने चाहिए, ऐसे थोड़ी होगा, 60, 61, 62, 63, ऐसे seconds होंगे, जैसे 59 से 60 पर जाएगा, तो 60 से सीधा, एक minute increase होजाना चाहिए, तो अपन यहां पर आगे एक logic बनाएंगे, जिसमें अपन लिखेंगे, if, और यहां पर एक math का function यूज़ करेंगे, equal का, if, and get second करेंगे, जो seconds है, वो किस के equal होने चाहिए, 60 के equal अगर हो, तो अपने को क्या करना है, अपने को, update करना है, minutes को, तो minutes को update करने के लिए कैसे करेंगे, variable set में जाएंगे, और यहां पर minute, और minute में क्या हो जाएगा, one add हो जाएगा, और one add कैसे होगा, जैसे अपनने second में किया है, sorry यह वाला नहीं, उपर वाला जाथ अपना, यहां पर अपनने second में one add किया है, तो इसको मैं fix कर देता हूँ, और इसको कर देता हूँ minute, अब देखो यहां पर क्या हो गया, जैसे ही second 60 होते हैं, if second is equal to 60, then minute is equal to minute plus 1, जैसे 60 seconds होते जाएंगे, minute के अंदर 1 add होता जाएगा, और seconds की value क्या हो जाएगी 0, क्योंकि 60 तक आएगा फिर वापस 0 हो जाएगा, तो अब अपने को यहां पर seconds को भी वापस update करना पड़ेगा, तो यहां से अपने इसको copy करेंगे, और यहां में इसको fix कर देता हूँ, इसको अपन साइड में कर लेते हैं, and यहां पर seconds क्या हो जाएंगे अपने, यह प्लस वाला option add जाएगा यहां से, and simply यह क्या हो जाएंगे 0, तो अपने इसको खर देंगे 0, seconds की value क्या हो गई अपनी 0, अब second की value 0 हो गई और minute की value 1 से increase हो गई, अब अगर मान लो minute की value increase होते होते 60 हो गई, तो अपने को क्या करना होगा, R की value को भी increase करना पड़ेगा, तो open यहां पर एक और logic लगाएंगे, वह होगा if का, इसके अंदर लगेगा यह द्यान रखना, first tip के अंदर second tip लगेगा, सबसे पहले seconds तो continue चलते रहेंगे, जैसे ही seconds 60 के बराबर होते हैं, तो second को 0 करना है और minute को एक increase कर देना है, अब ऐसे वह process चलती जाएगी, एक time ऐसा आएगा कि minute कितने हो गए 60 हो चुके, तो अब अब अपन वहां क्या करेंगे, second तो zero हो रहा है, minute को भी zero करेंगे, and r में one increase कर देंगे, तो यहां पर condition पहले क्या लगेगी, if condition उपर वाली copy कर लेते हैं, और यहां पर ऐसे हो जाएगा, if global minutes equal to 60, अगर minutes 60 के equal हो गया तो अपने को क्या करना है, अब open इसकी जो नीचे वाली condition है, इसको copy कर लेते हैं, और यहां paste करेंगे, यहां पर लिख देंगे, arts is equal to global arts plus one, अलब जितने arts हो गए उसमें plus one कर दो, ठीक है, और यहां पर minutes को क्या कर देंगे, अपन zero तो जैसे अपनने second को zero किया था पहले वैसे आपन कर देंगे minutes को zero, अब minutes अपने हो गए zero, और arts इंक्रीज हो गए, अब अपनी clock proper इस तरीके से काम करेगी, पहले 60 seconds होंगे, 60 वापस zero हो जाएगा, minute इंक्रीज हो जाएगा, 60 time चलेगा, 60 minute होता ही, अपने arts इंक्रीज हो जाएँगे, और बाकी सब zero हो जाएँगे, तो इस तरीके से अपना timer पूरा set हो जाएगा, और उस timer को अपने को show करना है, अपना जो timer वाला section है उसके अंदर, तो level 3 के अंदर अब अपन क्या करेंगे, level 3 को अपन यहां पर लगाएँगे, ठीक है, बिल्कुल, इसके outside में level 3, अब text में यहां पर क्या आएगा, text में अपने को लगाना पड़ेगा joint, तो joint अपन यह clock वाला यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसी format में अपने को लगाना है, तो clock वाला joint में यहां से copy कर लेता हूं, और यहां paste कर देता हूं, अब देहों यहां से तो यह current time बताएगा, ठीक है, अभी अपना यहां पर label के अंदर current time बताएगा, बट अभी अपन क्या करेंगे, इसको यहां से हटा देंगे, clock को और यहां पर अपन अपने hours, minutes और seconds को लेके आजाएगे, तो यहां पर अपने सबसे पहले आजाएगे, get seconds, seconds को यहां लगा देंगे, फिर उसके बाद में get minutes, इसको minutes में change कर देते हैं, फिर उसके बाद में get hours, तो यहां पर इसको hours कर देते हैं, तो यह ऐसे update हो जाएगा, ठीक है, अब अपन क्या करते हैं, अपनी app की screen को refresh करते हैं, screen refresh हो गई, अब अपन start पर क्लिक करके देखते हैं, start, यह timer अपना on हो गया, one, two, three, four, इस तरीके से seconds यह चलते जाएगे, अब मैं एक बार वीडियो को fast forward करके, आपको 60 seconds तक चलते हैं, फिर देखते हैं, इसमें वन मिनिट अपडेट होता है, यह नहीं, अपन करने को conकुछ यह ऱपया ने को conकुछ, बादे स 정도ं यहोते हैं शोच करके रेखते हैं जह हो। करेंदें जहाँए, अपको मेह थाआओं डेंदें मैं आपकोना करके स क्लीडि़ são जह हो जचलते हैं, तो अब देखो अपना यहां पर टाइमर हो चुक है 55 56 57 58 एंड यह मिनिट अपना चेंज हो गया और सेकंड वापर शुरू हो गया तो इस तरीके से यह मिनिट चीहएग करना चाहते हैं अभी अपना बटन काम नहीं कर रहा है और आप was waalering अपने अब इससको इसको ऑपन जना सकते हैं देखो इसको इसली कैसे बना सकते है मैं इन क्या सुछ आठायमर को ओन किया आहिए बोटन इसको पांन लेंगे इसको इसको आहीत क्लिक ग यहां पर अपन क्या करेंगे timer को और कर देंगे तो इस function को इधर लिंगे और यहां पर fix कर देता हूं and then अपने पास में false ठीक है यहां से timer क्या हो जाएगा false हो जाएगा तो अब post button पे click करके देखते हैं तो यह देखो अपना timer stop हो गया वापस से timer को start करते हैं यह timer start हो गया और फिर से timer क्या हो गया अए स्टार्ट कुछ और तो इस तरीके से अपन timer को पर सकते हैं अब अपना reset button का काम, reset button में क्या होगा, जब भी reset button क्लिफ होगा, तो reset button क्या गरेगा, तीनो जो चीजे अपने hours, second और minute, इन सब को क्या गर देगा, जिरो कर देगा, और अपनी जो display है, जहां पर ये timer शो हो रहा है, उस timer को 00 वहां पर अपन शो कर देंगे, तो देखो, यहां अपने को क्या करना है, इस variable में जाएंगे, and set, यहां पर अपन लेंगे hours, and math में अपन, 0, इसको यहां fix कर देंगे, इसको यहां fix कर देंगे, and minutes, 0, seconds, 0, hours भी, 0, तीनो चीजे जीरो जीरो हो गई, और इनको अपन क्या कर देंगे, display, display कैसे होगा, यह वाला जो अपना section है, इसको copy कर लेंगे, and इसको यहां पर लगा देंगे, तो तीनो चीजे अपनी वहां पर print हो जाएगी, 0, 0, okay, and अपने को क्या करना है, timer को भी pause करना है, timer भी pause करना पड़ेगा, नहीं, तो एक बार 0 होगी, फिर सी शुरू हो जाएगी तो timer भी यहां पर अपन लगा के false कर देंगे, या फिर इसको अपन ऊपर भी कर सकते हैं, एक बार timer, pause, और उसके बाद सब 0, then उसके बाद में यह प्रिंट हो जाएगा, अब अपन क्या करते हैं, एप में वापस देखते हैं, इसना timer on करते हैं, start, timer शुरू हो गया, फिर से timer pause, pause हो गया and reset, तो देखो reset में सब 0, 0 हो गया, start, pause and reset, तो देखो तीनों बटन अपने easily काम कर रहें, अब आप इसको design अच्छे से कर सकते हैं, start, pause, button को आप color वगेरा उसके अंदर कर सकते हैं, अलग-अलग and stopwatch की design वगेरा आप अच्छी और बना सकते हैं, इसको improve कर सकते ह मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, यह आप अपने आप कर सकते हैं, अब देखो आपको एक छोटा सा feature में एक और दिखा देता हूं, कि अपना यह जो time चल रहा है, उपर जो clock में time चल रहा है, इस time को अगर आप सुनना चाते हो, जैसे यह तो अभी दिखा ही दे रहा है, इस बटन को यह फिर यहां प्लेस कर देता हूं, और यहां पर अपन एक और ले आउट ले लेते हैं, और इस ले आउट के अंदर बटन को fix कर देता हूं, और ले आउट का अपना arrangement, horizontal arrangement, और width, फिल पैरेंट्स, ओके and center, अब यह जो बटन है इस बटन में अपने को क्या लिखना है बटन का नाम होगा टैल मी दिटाइम तो जो टाइम हुआ उस टाइम को यह बोल के बताएगा बोल के कैसे बताएगा तो उसके लिए देखो अपने पास यहां पर एक उप्शन होता है मीडिया के अंदर आपन और अपना जहां पर तो बटन था मीडे टाइम उस बटन का नाम अपने हैं मीडा टैम वाला जो बटन हम बटन था आपना बटन है ये वाला उसकुआ नाम यह लिग द 1600 लिवर देता हुं मैं इस से अपने को समझ में अजाएगा तो जो अपना टेल वाला बटन है यह वाल यह बटन क्लिक होते ही क्या होना चाहिए टेक्स्टू स्पीच और टेक्स्टू स्पीच क्या होगा जो अपना टाइम हुआ है करन्ट टाइम जो है वह करन्ट टाइम यहां पर प्रिंट हो जाएगा अब देखो यहां पर कंफ्यूजन कुछ इस तरीके से हो सकती है यह फिर अपन उस क्लोग का इसमें क्लोग की प्रॉब्लम नहीं रखेंगे अपन यहां पर इसको इस तरीके से बनाते हैं देखो सबसे पहले जब क्लिक टैल वाले बटन पर क्लिक करेंगे तब क्या गणना है आपने को टेक्स्टीच में जाएंगे और यहां पर है यहां बलू गलर का एक फंक्षन है स्पीक मेसच में आगे मेसेज में आपन जो भी टेक्स याल hedge को यह बोल कर बताएंगे तो यह पर अपना यह प्लोग पूरा बनावा है और इस अत्ट्क का टाइम है उसको तो यहां से अपने इसको कॉपी कर लेंगे और इसको यहां पर पेस्ट कर देंगे बस यह पूरा अपना system बन गया जैसे अपने उसके क्लिक करेंगे तो text to speech तो text को speech में convert कर देगा और अपने को अपने मुबाइल में यह सुनाई देगा तो अपने चलते हैं वाफस designer वाले पार्ट में अब अपने फोन में जो tell me the time वाला बटन है उसको प्ले करके देखते हैं तो इसकी volume में फुल कर लेता हूं इंपर system की तो इस तरीके से अपने को time बोल के भी बता सकता है तो अपन यह text to speech वाला किसी भी app में यूज कर सकते हैं simple बस आपको यहां पर आगे text लिखना है और वो text convert हो जाएगा time में अगर आप चाहते हो कि यह आपका नाम बोले फिर आपको time बताए तो आप क्या अगर सकते हो देखों इसके अंदर joint वाले section में अपन जाएंगे और इस message को अपन यहां पर a course ट्रिंग कर देंगे ऊपर की तरह एंड यहां पर अपने एक text लिखेंगे text format हमारा यहां से मिलेगा अपने वो और यहां लिखेंगे हेलो अपन आगे किसी का भी नाम लिख सकते हैं आप अपना पुद का नाम लिख सकते हो हेलो राम फिर आगे यह अपना time बताएगा और अपन क्या गरेंगे यहां राम के आगे आपको थोड़ा सा space देना है अगर आप यहां space देंगे तो थोड़ा सा राम बोलके फिर रुपके फिर time बताएगा ठीक है अब अपन प्ले करके देखते हैं इसका एक्सेंट थोड़ा सा अलग है तो इसलिए यह नाम आपको समझने होगा कोई भी नाम यहां पर लिख सकते हैं तो आप जो यहां पर लिखेंगे वो आपको यहां पर सुनाई देगा तो इस तरीके से आप कुछ जो टेक्स तो स्पीच वाले भी प्रोजेक्ट इसमे यह बोल के बताए तो यह भी आप इंपलिमेंट करके देख सकते हो तो इस तरीके से अपन क्लोग के अलग-अलग यूज़ कर सकते हैं और जो अपना टाइमर चल रहा था नेगटिव में जो टाइमर चल रहा था वह भी कल अपने लास्ट जो अपने प्रोजेक्ट बनाया के अपन भी कॉंब कव् सबुनाब तो इस तरीके से अफन फलोक का यूज़ कर सकते हैं अपने पूरे एप psychologist और अलग अप्लिकेशन हम लोग बना सकते हैं तो ऐसकी क्लास में इतना ही फिर मिलेंगे नेक्स क्लास में न्यू टॉपिक के साथ पत्त के लिए बाई बाई थैंक यू